कोई भी यहां पे आके ज्ञानी मत बनना, ज्ञान मत देना। यहां पर आके ज्ञानी लोगों का सिलेक्शन कभी होता ही नहीं। ऑफलाइन क्लास में इनकी औकात नहीं होती है कि टीचर के सामने ही बोल सके। तेरे जैसे ना जाने कितने को आईआईटी पहुंचा चुके हैं। जब तू बढ़िया से टॉप के कॉलेज में पहुंचेगा, आईआईटी में पहुंचेगा, टॉप के एनआईटी में पहुंचेगा, जब लोगों से बोलेगा ना कि भाई साहब मैं इस कॉलेज से बीटेक कर रहा हूं, तब तेरी इज्जत बनेगी। उससे पहले भैया कोई इज्जत नहीं है, मैं सही बात बता रहा हूं। और अगर तुझे लग रहा है इज्जत है तो भाई साहब वो एक तरीके का भ्रम है। ये हमारी एक बस है, या बस या ट्रेन समझ ले, इस ट्रेन का ड्राइवर मैं हूं। अर्जुना 2024 आज हमारी पहली क्लास है। आज से हम लोग एक बहुत ही लंबी जर्नी स्टार्ट करने वाले हैं बेटा। और आपने एक बहुत अच्छा डिसीजन लिया है, सही डिसीजन लिया है कि आप लोगों ने सबसे पहला डिसीजन कि आपने साइंस ब्रांच ली और एक आपने सपना देखा है आईआईटी क्रैक करने का, जेईई मेंस क्रैक करने का, एक बहुत ही अच्छे टॉप के कॉलेज में पहुंचने का ठीक 2 साल के बाद। क्या मेरी आवाज सबको बिल्कुल एकदम साउंड में किसी को कोई इश्यू तो नहीं है अभी तक? वैसे मुझे अभी कोई मैसेज दिखा नहीं है, इसका मतलब कोई भी इशू नहीं है। बढ़िया तरीके से क्लास 4 बजे चलेगी बेटा, है ना? थोड़ा 10 मिनट पहले आ गया, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई, भैया से बर्दाश्त नहीं हुई, इन्होंने बोला चलो पहले चालू कर देते हैं 10 मिनट पहले। <laughs> हाँ बिल्कुल बेटा बिल्कुल। तो बेटा आज की क्लास जो है हम लोग काफी कुछ एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे पहले, क्योंकि पहली क्लास है, मैं एकदम से हाई फाई लेवल पर नहीं पहुंचूंगा। पहली क्लास है, मुझे सारे बच्चों को साथ लेके चलना है बेटा, ठीक। थोड़ा सा मैं आपको समझ लूं, फिर आप मुझे समझ लो, जैसे दोनों एक दूसरे को समझ लेंगे फिर डालेंगे चौथा गियर और फिर मचाएंगे फिर पूरे साल तबीयत तरीके से। मैं चाहता हूं कि इस सेशन में सबको पता चले कि अर्जुना जो 1.0 है, ठीक है, सब लोगों को पता चले कि आपके अंदर जो फिजिक्स में चेंज आने वाला है वो सबके अंदर दिखाई, मतलब दिखना चाहिए कि भाई साहब आप पेल रहे हो, शानदार तरीके से पढ़ाई कर रहे हो, ठीक, बिल्कुल। हाँ सारे हार्ट दिख रहे हैं, लाल भी दिखेगा, हरा भी दिखा, पीला भी दिखा, पिंक नहीं दिखा है। चलो कोई बात नहीं, करने आओ क्लास के बाद ना आराम से आप ढूंढ लीजिएगा, ठीक है, पिंक हार्ट कैसे बनता है, ठीक है। <laughs> ठीक है बेटा, चलो तो अब जैसे कि आपकी ये जर्नी स्टार्ट होने वाली है अर्जुना की JEE 2024, my name is Salim Ahmed. I hope आप सब लोगों को पता होगा, पिछले 8 सालों से 9 सालों से मैं यहाँ कोटा में हूं। और बेसिकली भैया सीधी सच्ची बात बोलूं तो मैं ऑफलाइन का मास्टर हूं, ठीक है। और मेरा जो भरोसा है वो मेरा भरोसा अभी भी इसी बात पे कायम है कि जितना हम लोग ऑफलाइन के तरीके से पढ़ेंगे उतना अपन लोग सिलेक्शन की तरफ जाएंगे, ठीक। वो इसलिए क्योंकि बेटा मैं चाहता हूं कि आपकी मेहनत बिल्कुल ऑफलाइन के तरीके से रहे, ऑनलाइन के तरीके से ना रहे कि आप बैठ के पढ़ रहे हो और थोड़ी देर में मन हुआ तो पॉज करके बाहर चले गए, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई साहब आप पढ़ रहे हो, मम्मी ने बुला लिया तो भैया मम्मी के पास चले गए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने लेक्चर छोड़ दिया आज का, फिर तो मैं यार कल देख लेंगे कल का लेक्चर। इस तरह के जितने भी ऑनलाइन के ड्रॉबैक हैं, मैं चाहता हूं आप उन सब चीजों से दूर रहें और सीधा जैसे प्योरली ऑफलाइन मोड होता है ना बेटा, ऑफलाइन मोड में बच्चा क्लास के अंदर आके जैसी क्लास स्टार्ट हुई अंदर आके बैठ जाता है, और जैसी बैठा चाहे उसको कितना भी प्रेशर क्यों ना आए वो क्लास छोड़कर नहीं जाता है, वो सीधा बैठेगा, तबीयत से पढ़ेगा, सिंसियर तरीके से पढ़ेगा, नोट्स बनाएगा सही तरीके से। उसके बाद जैसी उसकी क्लास खत्म होगी 1.5 घंटे के बाद, तब वो वहां से उठेगा।
इस लेवल का मेरे को चाहिए आप लोगों से डेडिकेशन, इस लेवल का मेरे को चाहिए आपसे कंटिन्यूटी की भाई साहब इतने कंटिन्यूअस तरीके से आप लोग पढ़ते रहें और मेरे साथ टिके रहें। पहली क्लास है, आप लोग सब लोग यहाँ पे, मुझे उम्मीद है सब लोग पहली क्लास में तो जोश में होते ही हैं बेटा, पहली क्लास में, दूसरी क्लास में, तीसरी क्लास में। तो ये मेरी गारंटी है कि आपका सिलेक्शन दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक पाएगी, बशर्ते आप लास्ट तक यही काम करो, लास्ट तक डेली 2 से 2.5 घंटा आप दो फिजिक्स को। ये मेरी गारंटी है कि तू ये बात तू जरूर बोलेगा कि यस सर सिलेक्शन तो बस ये आ गया है, बस मुझे उठाना है इसको। ठीक, पिछले साल मैंने एक बैच लिया था अभी प्रयास 2.0, ठीक, आप उन बच्चों से मिलेगा, जो भी आपके सीनियर्स हैं उनसे मिलिएगा, उनका एक्सपीरियंस आप लोग शेयर कीजिएगा उनसे, तो आपको काफी कुछ सीखने के लिए मिलेगा, काफी कुछ मैं भी आपको बताऊंगा बेटा। तो जितना मैंने उनको कराया था ना, डे 1 की क्लास में मैंने उनको बोला था, जो पहली क्लास थी, कि बेटा बस तू इतना कर लेना, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला। मैं 15, 16, 17, 18 क्वेश्चन तो तुझे एज it is मिल जाएंगे जेईई मेंस में, 18 तो छोड़, इस बार का जो पेपर आ रहा है वो उसमें से 20, 22, 23, 24 क्वेश्चंस क्लास नोट्स में से आ रहे हैं। डाटा बदल सकता है, ठीक है, डाटा भले ही बदल सकता है, लेकिन बाकी सारी चीजें बेटा क्लास से ही उठ के आ रही है एज it is. तो जो बच्चे यहां पर क्लास नोट्स जिन लोगों ने सिंसियर तरीके से पढ़ा है वो 22 क्वेश्चन, 23 क्वेश्चन, 24 क्वेश्चन मस्त तरीके से अटेम्प्ट करके आ रहे हैं। और बेटा वो तो तब की बात है जब वो सारे के सारे ड्रॉपर में थे, ठीक है। तू तो 11th class में, तेरे पास तो दुगने लेक्चर है, उनके पास तो बेचारे के पास लेक्चर भी नहीं था। उनकी तो स्टार्टिंग हुई थी, उनकी तो स्टार्टिंग भी अगस्त में हुई थी, ठीक है। अगस्त में उन लोगों ने बेचारों ने पढ़ना शुरू किया, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मुश्किल से 6-7 महीने पढ़ पाए, और उसके बाद बस तरीके से फोड़ के आ रहे हैं। बस अंतर क्या है? अंतर यह है उन सबने टीचर पे भरोसा रखा, ब्लाइंडली भरोसा रखा। सिमिलरली आपको काम करना है कि बिल्कुल ब्लाइंडली भरोसा रखना है, और फिर तू देख मैं तेरा लेवल कहां से कहां लेके जाता हूं। क्लियर है? कहां से कहां लेवल लेके जाता हूं, फिर तू बाकी सारी चीजें मेरे ऊपर छोड़ दे। बस मुझे चाहिए आप लोगों का सपोर्ट। सपोर्ट का मतलब ब्लाइंडली ट्रस्ट होना चाहिए, जो मैं बोलता जाऊं बस बिंदास, बिना कोई क्वेश्चन मार्क किए, चुपचाप आंख बंद करके वही फॉलो करते चले जाना, वही फॉलो करते चले जाना, वही फॉलो करते चले जाना। क्लियर है? यस सर, यस सर है तो यस सर टाइप कर दो भाई साहब। नहीं, यस सर का साइन हम हार्ट से मानेंगे। यस सर का मतलब होगा हार्ट का साइन। बोलो जल्दी से। ओके चलो अब कुछ बातें कर लेते हैं बेटा काम काम की, किस तरीके से हमारा सेशन चलने वाला है वो भी बहुत जरूरी है। सबसे पहले ध्यान से देखना भैया, पॉइंट नंबर 1, ठीक है। अब ये तो बहुत महंगा चल रहा है, वो तो बहुत मोटा चल रहा है भाई, इसको पतला पतला कर देते हैं। पहले पढ़ाई बेटा थोड़ी देर के बाद स्टार्ट करेंगे हम लोग, ठीक है। पढ़ाई हम लोग अभी 10 मिनट के बाद स्टार्ट करेंगे। ऐसा कोई जल्दी नहीं है मुझे, ऐसा कोई सिलेबस को भगाना नहीं है कि भाई साहब आज ही जेईई एडवांस का सिलेबस करा दो, आज ही करा दो, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। बहुत आराम से चलेंगे क्योंकि हमारे साथ ऐसे बच्चे भी हैं बेचारे, ठीक है, जो बेसिकली अभी पहली पहली बार वो पढ़ाई के मोड में आए होंगे, ठीक है। तो बेसिकली आज की क्लास में अभी शुरू के 15-20 मिनट में सारी बातें कर लेता हूं। I hope वो सारी बातें अपने दिमाग में आप लोग जो है सही तरीके से फिट कर लीजिएगा, जो मैं यहां पे बेटा लिखने वाला हूं। क्लियर है? पॉइंट नंबर 1 यह है कि कभी ज्ञानी मत बनना, blindly follow to your teacher. सीधी सी बात है।
भैया सीधी सच्ची बात है, ठीक है। कोई भी यहां पे आके ज्ञानी मत बनना, ज्ञान मत देना यहां पर आके, सीधी सी बात। मैं पहले से तेरा जो है तू कह ले कि जो है जो तू समझना तू समझ ले बेटा, ज्ञानी लोगों का सिलेक्शन कभी होता ही नहीं है। ज्ञानी लोग ऐसे होते हैं ना तो उनका सिलेक्शन होता है, उनके करीब जो भी बच्चा जाता है ना, उनकी संगत में जो भी जाता है वो साला उनको भी बर्बाद कर देते हैं, पहले ही बोल देता हूं मैं, ठीक है। सर ज्ञानी लोगों का मतलब क्या है? ज्ञानी लोगों का मतलब यह है, ऑफलाइन कर, तेरे को मन नहीं कर रहा तो तू निकल जा। मैं तो पहले ही भगा देता हूं साला, मैं तो चाहता हूं मेरी क्लास में केवल पढ़ने वाले बच्चे रहे, तो इसलिए कोई ऑफलाइन क्लास में कोई ज्ञानी होता है ना उसको वैसे ही भगा देता हूं मैं उसको। तो मैं तो कह रहा हूं कोई ऐसा तो निकल ले बेटा, निकल ले, निकल ले, फटाक से निकल ले, कम से कम हम लोगों को पढ़ने दे। जो है पढ़ने वाले बच्चे उनको भाई साहब मस्त तरीके से क्या होने दे भाई साहब, पढ़ने दे। क्लियर है भाई, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट बेटा, दूसरा पॉइंट यह है कि आपको डेली की डेली क्लास अटेंड करनी है, डेली की डेली क्लास अटेंड करनी है। कौन सी वाली भाई साहब? ऑनलाइन वाली।
ठीक है, मैं तो बोलूंगा इसी को देसी भाषा में बोलते हैं कि भाई साहब बैकलॉग्स किसी हाल में होना ही नहीं चाहिए। कुछ लोगों का ऐसा सोचना होता है, क्या सोचना होता है कि सर ठीक है यार आज ना मन कर रहा है सो जाऊं थोड़ी देर, रिकॉर्डेड लेक्चर देख लूंगा। नहीं बेटा, मैंने बहुत बच्चों को ऐसे एक तरीके से देखा है। मैंने भी लाइव क्लास ली थी 2 साल पहले, मैं सच बात बता रहा हूं। देख, एक कंटेंट था जो मैंने पूरी क्लास को डिलीवर किया, उस क्लास में एक बच्चा रैंक लेके आया इस साल 24 के आसपास, एक बच्चा रैंक लेके आ रहा है 350 रैंक ऑल इंडिया, और एक बच्चा रैंक लेके आ रहा है 3 लाख। ठीक, तो तू खुद बता एक ही बैच में से कैसे कोई तो 30 रैंक लेके आ रहा है, कोई 30,000 लेके आ रहा है, कोई 300 रैंक लेके आ रहा है, कोई 3 लाख रैंक लेके आ रहा है। ठीक, ऐसा कैसे हो सकता है? मैंने सबको कंटेंट सेम डिलीवर किया है। ठीक, रीजन is that कि कहीं ना कहीं जो 30 रैंक वाला है या 300 रैंक वाला है बेटा, ये ज्यादा सिंसियर है, बहुत ज्यादा सिंसियर है, और जो 3 लाख वाला है वो थोड़ा कैटेगरी नंबर 1 में चला गया होगा, ज्ञानी वाले रीजन में चला गया होगा, तो भैया जाहिर सी बात है उसको उसका फल उसको मिल गया है। तो यही बात मैं आपसे बोल रहा हूं, डेली की डेली आप क्लास करो, ऑन टाइम क्लास अटेंड करो। ये जो रिकॉर्डेड वाली हैबिट है ना बेटा, ये रिकॉर्डेड वाली हैबिट कभी मत लेके आना। हो सकता है आपको ऐसा लगे कि सर आपने जो 45, ध्यान से सुनना मेरी बात जो अगले थोड़ी देर के बाद बताने वाला हूं, कि सर 1.5 घंटे की क्लास में आपने जो पढ़ाया, मैं अगर उसको 2x पे देख रहा हूं और मैं उसको सर 1 घंटे के अंदर या 45 मिनट के अंदर मैं समझ जा रहा हूं उसको, तो मैं क्यों देखूं लाइव क्लास, मैं क्यों देखूं 1.5 घंटे की, मैं क्यों 1.5 घंटा वेस्ट करूं जब मुझे 45 मिनट के अंदर ही समझ में आ जा रहा है। तो ये भ्रम बहुत बड़ा है बच्चों के दिमाग में जो भरा हुआ होता है। ठीक, तो मैं बेटा एक बात तुझे बस छोटे सा एग्जाम्पल मैं तुझे दूंगा। चाय शायद तूने बनाई होगी अपने घर पे, ठीक है, तो जब चाय बनाते हैं तो फटाक से अगर मैं तुझसे बोलूं कि पानी कितनी देर में गर्म हो जाएगा, मैक्सिमम 20 से 25 सेकंड में। मैं बोलूं 20 से 25 सेकंड के बाद चाय की पत्ती डाल दे फटाक से, ठीक, कितनी देर में रंग आ जाएगा? तू बोलेगा सर वो रंग आ जाएगा मैक्सिमम 10 सेकंड में, करके देख लेना 20 सेकंड में। मैंने कहा उसके बाद तू चीनी डाल दे, कितनी देर में चीनी घुल जाएगी? 10 सेकंड में। तो क्या 1 मिनट के अंदर चाय बन जाएगी? बोलेगा हां सर, दिखने वाली चाय बन जाएगी, लेकिन जब तू उसको पीने जाएगा तो तू बोलेगा अरे ऐसा कितनी घटिया चाय है। सेम केस ऐसा है, जो बच्चे 1.5 घंटे के लेक्चर को 2x पे रिकॉर्डेड में जाके देखेंगे या फिर 30 मिनट में खत्म करेंगे, उनकी चाय बेटा 1 मिनट में पकेगी, पीने लायक बिल्कुल नहीं होगी, बहुत ही घटिया चाय होगी। बात समझ में आ रही है? अगर प्रॉपर तरीके से चाय तू बनाना चाहता है तो सही वक्त पर पानी को भी गर्म करना है, सही वक्त पर चाय की पत्ती भी डालनी है, कितनी खोलानी है, कितनी आंच कम करनी है, कितनी आंच ज्यादा करनी है, कब इलायची डालनी है, कब क्या डालनी है, बेटा ये सारी चीजें मैटर करती है। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूं ये बात कि कभी इन चीजों में ना पड़ना और सीधा एकदम ब्लाइंडली फॉलो करना सर लोगों को, हवा में बिल्कुल मत उड़ना। जितना जैसे जैसे सर बोलते जाए वैसे वैसे आपको करना है, प्रॉपर तरीके से ऑनलाइन क्लास अटेंड करना। रीजन is that कि जो फिजिक्स का जो चैप्टर है ना बेटा, वो सुरूर चढ़ता है धीरे धीरे, ठीक है, 2-3 लेक्चर के अंदर अंदर धीरे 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 सुरूर चढ़ना शुरू हो जाएगा, और वो सुरूर जो चढ़ेगा ना होले होले तो उसका मजा ही कुछ और है। ठीक, बोलो, I hope तुम्हें ये बात समझ में आ रही होगी। तीसरा।
इनकी बहुत जरूरत पड़ती है ये जो है, क्योंकि यहां पे जो मैंने टर्म लिखा ना प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करना बेटा बहुत जरूरी है। जब तक आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करोगे, जब तक आप होमवर्क नहीं लगाओगे, तब तक मजा नहीं आएगा, सीधी सी बात है। और तीसरा रहा आपका ये एचसी वर्मा, वर्मा जी भाई साहब, मैं क्लास नोट्स में मैं जो भी जिस दिन मुझे जो ठीक लगेगा एचसी वर्मा से मैं आपको होमवर्क दूंगा। अगर किसी के पास बुक नहीं है एचसी वर्मा तो बेटा आप खरीद लीजिएगा, क्योंकि मैं उसके होमवर्क दिया करूंगा क्लास में। क्लियर है? एनसीईआरटी फॉलो नहीं करनी है। हम लोग नीट की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं बेटा, मैं सीधी बात बोल देता हूं, एनसीईआरटी फॉलो नहीं करनी है। पूरा अपने आप को मेरे हवाले कर दे बस तू। हम लोग नीट की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं बेटा, हम लोग जेईई एडवांस की प्रिपरेशन कर रहे हैं। एनसीईआरटी का कंटेंट जो इंपॉर्टेंट है वो मैं तुझे दूंगा, अपने हिसाब से दूंगा क्लास नोट्स में। तू अपनी तरफ से मत पढ़ने बैठ जाना एनसीईआरटी, पहली बोल रहा हूं मैं। एनसीईआरटी की लैंग्वेज थोड़ी सी इतनी डिफिकल्ट है कि तू समझने जाएगा कुछ और, समझेगा कुछ और, इसलिए वो हटा उसको, उसको तुझे पढ़ना ही नहीं है। थ्योरी तो तेरे को पढ़नी नहीं है, थ्योरी तो मैं हूं ना तेरे, अबे मैं हूं ना यहां पर पढ़ाने के लिए, ठीक, मैं हूं ना, मैं किस लिए हूं यहां पर, बात समझ में आ रही है? अब देख, अभी भी देख, मेरे समझाने के बाद भी कुछ बच्चे टाइपिंग में लगे पड़े हैं, सर एनसीईआरटी किताब लगा लूं क्या, सर डीजी पांडे लगा लूं क्या, सर फिजिक्स जी लगा लूं क्या? नहीं, कुछ नहीं लगाना भाई मेरे, कुछ नहीं लगाना है। बस जितना मैं क्लास नोट्स में करा दूं बस उतना कर लेना। उसके बाद जो मैं होमवर्क दूंगा, इससे मैं होमवर्क दूंगा एचसी वर्मा से, वो होमवर्क तू कर लेना, बस खत्म कहानी। एरोडॉप के क्वेश्चंस भी हम करेंगे, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक आध महीने का वक्त लगेगा। जैसी तेरा लेवल एक लेवल अच्छे लेवल पे मैं लेके चला जाऊंगा तो एरोडॉप के क्वेश्चन भी मैं तुझे कराऊंगा, क्लास के अंदर ही कराऊंगा, तू भी देखेगा मैं भी देखूंगा, तुझे पता ही नहीं चलेगा कब तेरा लेवल जेईई एडवांस से ऊपर मैं लेके चला जाऊंगा। बात समझ में आ रही है? PW मॉड्यूल, हाँ PW मॉड्यूल अगर आप ले सकते हो तो बिल्कुल ले लो, ठीक है। PW मॉड्यूल से मैं होमवर्क दूंगा, ऐसी बात है तो आजा भैया, मैं एक बार चेक करूंगा, वहां से भी आपको PW जो मॉड्यूल है, ये जो मैंने लिखा है ना प्रैक्टिस शीट, इसके अंदर PW का सारा मटेरियल आ गया है, ठीक है ना। जो मैंने प्रैक्टिस शीट लिखी है ना, इसके अंदर बेटा सारा का सारा मटेरियल आ गया है PW का, जो भी आपको दिया जाएगा, और वो मैं डिसाइड करूंगा, टेंशन ना ले, कब कौन सा होमवर्क कब देना है वो मैं डिसाइड करूंगा, सीधी सी बात है। बोलो क्लियर है? कोई बुक नहीं भाई, तेरे को कोई किताब लगानी है, सुन मेरी बात, सीधी सी बात बता रहा हूं, इतना कर लेना। इसके बाद अगर तुझे समय मिल रहा है ना तो तू अपना मैथ्स को दे, मैथमेटिक्स को समय दे तू अपना, फिजिक्स में इतना ही काफी है, बस इतना ही काफी है, तो अपनी मैथ्स इंप्रूव कर लेना, बस खत्म कहानी। बोलो बात समझ में आ रही है बेटा? PW मॉड्यूल ले लेना बिल्कुल, ठीक है। हाँ, अब इसके बाद और इंपॉर्टेंट चीज, आप सब लोग क्लास में होंगे, जाहिर सी बात है, मैक्सिमम बच्चे जो हैं ऐसे होंगे जो स्कूल जा रहे होंगे, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अपनी कहीं ना कहीं अपनी ऑफलाइन क्लास ज्वाइन कर रखी होगी, ऐसे बच्चे भी होंगे। कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे भाई साहब जो अपना घर पे बैठ के सेल्फ स्टडी कर रहे होंगे। तो मैं आपको एक बात बता दूं बेटा, स्पेशली उन बच्चों को लेके जो स्कूल में जा रहे हैं, ठीक है, आप अपने स्कूल का कंटेंट ध्यान से सुनना मेरी बात, अगली बात ध्यान से सुनना, आप अपने स्कूल का कंटेंट यहां से कंपेयर मत करना बेटा। आपके स्कूल वाले सर ने कुछ पढ़ाया होगा, फिर आप मुझसे यहां के मत बोलना कि सर आपने ये नहीं पढ़ाया। मैं यहां पे जो प्रिपरेशन कराने वाला हूं वो कराने वाला हूं तुम्हारी जेईई एडवांस की, क्योंकि तुमने अगर वो प्रिपेयर कर लिया अच्छे तरीके से तो बेटा समझ जा, फिर तू सारी चीजें फोड़ देगा। तू अपनी जो 11वीं क्लास का जो भी तेरा स्कूल है वो भी तू फोड़ देगा, तू जेईई मेंस भी फोड़ देगा, तू कोई सा भी एग्जाम देने जा रहा है, तू बीआईटी का पेपर देने जा रहा है, बीआईटी में बिट्स वाला बिट्स का पेपर देने जा रहा है तो वो भी फोड़ देगा, सारे एग्जाम फोड़ देगा बेटा। मैं सीधी बात बता देता हूं।
कहते हैं सर मतलब लाइट चलेगी दिमाग की, मतलब वो था ना, दिल के अरमा आंसू में बह गए, ठीक है कि दिल के अरमा आंसू में बह गए और हम गली में थे वो गली में ही रह गए। और हाय रे फूटी किस्मत, लाइट ऐसे टाइम पे गई कि जो बात उनसे कहनी थी उनकी अम्मा से कह गए। ठीक, तो वही वाली बात हो जाती है भाई साहब कि भाई साहब एग्जाम देने गए कि भाई दिमाग की बत्ती गुल हो गई, अब करो क्या करना है। ठीक, हम तो सर वो पढ़ के आए थे, जो पढ़ के आए तो वो तो आया ही नहीं है, और जो नया आया है उसके लिए सोच ही नहीं पा रहे हैं, दिमाग की बत्ती गुल। <laughs> यस सर जी एडवांस, बहुत ही बढ़िया बेटा। ठीक है, बाकी क्लास में बेटा मस्ती रहेगी हमारी, टेंशन ना ले, खूब हम लोग मस्ती करेंगे, ठीक है, पढ़ाई करेंगे, अच्छे लेवल की पढ़ाई करेंगे। कंटेंट वाइज तू देख, मैं तेरे को ऐसा कंटेंट देने वाला हूं इस साल कि तुम मतलब सही बात बता रहा हूं, एक साल के बाद तू खुद बोलेगा कि वाह सर मजा ही आ गया। ठीक है, मैं तो बोल रहा हूं पूरे हिंदुस्तान में, ठीक है, हाँ हाँ बिल्कुल, मैं कोटा में पिछले 9 साल से हूं और ये बात तू भी मानता होगा कि कोटा में बहुत अच्छा कंपटीशन है, बच्चों के बीच में भी, टीचर्स के बीच में भी।
और क्योंकि बच्चों के बीच में अच्छा कंपटीशन होता है, इसलिए जो है अच्छे बच्चे भी पढ़ाने के लिए मिलते हैं, बहुत अच्छे अच्छे बच्चे भी पढ़ते हैं। तो इसलिए मैं तुझे बोलने वाला हूं कि इस साल में तेरे को ऐसा बेस्ट कंटेंट देने वाला हूं जो पूरे इंडिया में जेईई एडवांस के लिए तेरे लिए सबसे बेस्ट होने वाला है, जिसको मैं बोल सकता हूं कि जेईई मेंस में 90% और जेईई एडवांस में 60% तू वहीं से फोड़ सकता है। अब तू बोलेगा सर जेईई एडवांस आपने 60% क्यों बोला सर, मैं बस 60% करके आऊं जेईई एडवांस। तो जेईई एडवांस में अगर 60% करके आ गया ना तो तेरी रैंक मेरे भाई ऑल इंडिया 500 के अंदर आ जाएगी, 100 के अंदर भी जा सकती है। बात समझ में आ रही है? उसके बाद आगे जाना वो तेरी केमिस्ट्री या तुझे मैथमेटिक्स तुझे आगे लेके जाएगी। ओके। और दूसरी बात बेटा, मैं अपना नेचर बता देता हूं। देख, मैं झूठी बात बोलता नहीं हूं, ठीक है, मैं सीधी सच्ची बात बोलता हूं, ठीक है। मैं जबरदस्ती ये नहीं बोलूंगा यस तू AIR 1 लेके आएगा चाहे कुछ भी हो जाए। मुझे भी पता है तुम हजारों की तादाद में हो, सारे के सारे AIR 1 नहीं लेके आओगे। मैं बस इन शॉर्ट ये बात बोलूंगा कि बस तू अपना बेस्ट करता चला जा, रैंक अपने आप निकल के आएगी। बात समझ में आ रही है? रैंक अपने आप निकल के आएगी। तू अपना बेस्ट करता चला जा, अपना बेस्ट करता चला जा, हर रोज अपना बेस्ट करता चला जा, तुझे पता ही नहीं चलेगा कि कब तू सिलेक्शन के उस पार होगा। उधर से तू बेस्ट कर, इधर से मैं अपना बेस्ट करूं, ठीक, दोनों मिलते हैं, दोनों मिलजुल के आगे बढ़ते हैं और फिर फोड़ा फाड़ी मचाते हैं। क्लियर है? हाँ, नोट्स बनवाने की जिम्मेदारी बेटा मेरी, ठीक है। नोट्स मैं बनवाऊंगा, मैं बताऊंगा कौन सी चीज कहां लिखनी है, उसकी टेंशन मत लेना सारे लोग। ओके, ठीक है, बहुत ही बढ़िया बेटा। अब जो है तुम्हें किसी के दिमाग में कोई सा भी ऊंच नीच डाउट आ रहा हो, ठीक है, हल्का फुल्का जो भी क्वेरी आ रही हो, ठीक है, वो बेटा पूछो, क्योंकि जब मैं क्लास स्टार्ट करूंगा तब मैं नहीं चाहूंगा कि क्लास के बीच में आप बोलो सर वो किताब लगा लें क्या, ठीक है। मैं नहीं चाहूंगा कि क्लास के बीच में इधर उधर की बात हो। जब हम लोग पढ़ रहे होंगे तो पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक। अब इधर उधर की बात करने का अगर अभी मैं मौका दे रहा हूं आपको, कोई भी आपके दिमाग में कोई भी क्वेरी चल रही हो कि सर ये कैसे उठाओगे, सर ये कैसे उठाओगे, सर ये कैसे उठाओगे, या कोई सा भी चीज इंपॉर्टेंट है नहीं है, वो तो बेटा मुझसे अभी डिस्कस कर ले, क्योंकि जब क्लास होगी तब मैं इस तरह की चीजों को एंटरटेन नहीं करूंगा। बोर्ड, 11th class में बोर्ड कहां होते हैं बे, हैं? नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन बोलो सर क्लास स्टार्ट करो, ये आप नहीं बोलोगे बेटा, ठीक है। अगर आप ये बात बोलोगे तो कैटेगरी नंबर 1 के अंदर आ रहे हो, ज्ञान मत दो। एचसी वर्मा करनी है, बिल्कुल करनी है, कब करनी है, कैसे करनी है, वो मैं तुझे बताऊंगा, ठीक है। ओके, सब मॉड्यूल डेफिनेटली मॉड्यूल भी करने रहेंगे, कब कौन सा करना है मैं तेरे को बताऊंगा। Next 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 next, okay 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 okay. ये पीपीटी मिलेगी आपको, ये पीपीटी मिलेगी, ठीक है, इसका आगे सब कुछ लिखा हुआ है बेटा। 2 डेज गोल ये आपको दिया जाएगा, उसकी टेंशन मत लो। नेक्स्ट, एनडीए की तैयारी, बेटा बहुत गलत जगह आ गया है, एनडीए की तैयारी नहीं हो रही बेटा, जेईई एडवांस की तैयारी हो रही है यहां पर, ठीक है। नेक्स्ट, अब भाई इतनी तेज से जा रहे भाई, इतनी तेज पैसे कैसे पढ़ू मैं, हैं? <laughs> <laughs> सर आईसीएसई बोर्ड नहीं बेटा, मैं जेई एडवांस की प्रिपरेशन करा रहा हूं, सीधी सी बात यह पहले ही बोल रहा हूं, ठीक है। जेई एडवांस की प्रिपरेशन करेंगे बेटा हम लोग, और जेई एडवांस का सिलेबस जो है वो हर जगह आईसीएसई में, सीबीएसई में, यूपी बोर्ड में भी, सब जगह पर।